तो जैसे हमने 2022 और 2023 का बोड़ पेपर्स आपको सारे के सारे दे दिये थे 26-26 के उपर पेपर्स थे पिसले साल के आने पिसले दो साल के वह हमने आपको हुए थे तो इन दोनों पेपर्स को मैं आपके सामने लादा हूँ अब इसमें 2020 के पेपर में खासियत क्या है 2020 में जो term 1 हुआ था उसमें सिर्फ आधा सिलेबस था पहला आधा सिलेबस और वो पूरा का पूरा पेपर अबजेक्टिव था 40 मार्स का था और पूरा पेपर अबजेक्टिव था समझ सकते हो अब्जेक्टिव पेपर आया आपको और इस साल आपको पता है कि भाई competency-based questions 50% increase हो चुके हैं तो ये पेपर आपके लिए बहुत जादा जादा माईने रखता है उसके बाद जो term टूता है उसमें बाकी आधा syllabus था और पूरा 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 पेपर सब्जेक्टिव आया था तो बताइए भाई कितरा मज़ा आएगा आपको यह देखर कि आधा ही syllabus और सारे सवाल सब्जेक्टिव तो बदब आधे syllabus में इतना concentration है कितने सवाल पूछ गया है वो सब आपकी बहुत है तो इनुकwr सकता है तो इन पेपर आपको की लिए एक फोल्डर में दाल कर दे दिया है वेस फोलीड की इस दिश्रिप्चरीप्षिन में है क्लिए साइन अप करयो साथे सारे बोड पी पर सोलीशन भी चाहिए वीजिए बेर दमाद देंद के वाद दो सो कमेंट हो जाता है इस वीडियो में, तो definitely I will try to provide the PDF solutions as much as possible within 24 hours. तो मेलते हैं बच्छों नेक्स सेशिन में, आनिल्दी सभीषेग, signing off. थेस.